नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक यहाँ पे टॉर्च खुली हुई पड़ी हुई है और ये नॉर्मल टॉर्च नहीं है। नॉर्मल टॉर्च में क्या होता है कि यहाँ पे एक स्लाइड स्विच होता है जिससे कि हम स्विच करते हैं इसको ऑन और ऑफ, और इसकी जो बैकलाइट होती है इसको जलाने के लिए यहाँ पे एक स्विच दिया गया होता है। लेकिन इस वाली टॉर्च में आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक पुश मोमेंट्री स्विच है जो कि सिग्नल देने के काम में आता है। तो फ्रेंड्स, ये ऑन ऑफ जो करती है टॉर्च, इसके लिए इसमें दी गई होती है यहाँ पे एक कंट्रोलर आईसी। ये आप देख सकते हो, इसका पूरा सर्किट है। और इस आईसी से एक ड्राइव जाती है जो इस एसएमडी ट्रांजिस्टर को दी जाती है। यहाँ पे दो दो एसएमडी ट्रांजिस्टर आप देख रहे हो, एक ये रहा और एक ये रहा। ये एसएमडी ट्रांजिस्टर इसकी जो लाइट को जलाते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे टोटल निकल के आता है कि यहाँ पे एक कॉम्प्लिकेटेड और एक हाई सेंसिटिव सर्किट लगा हुआ है। लेकिन फ्रेंड्स, जो इसमें चार्जर दिया गया है वो पॉलिस्टर वाला ही दिया गया है। तो फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है कि कभी-कभी चार्जिंग जब इसकी स्टार्ट होती है तो इसका वोल्ट पंद्रह से बीस वोल्ट तक चला जाता है। और जो इसमें बैटरी यूज़ की जाती है वो की जाती है लिथियम बैटरी की जगह लेड एसिड बैटरी। अगर लिथियम होती तो इस टाइप का चार्जर नहीं होता, लेकिन इसमें लगाई गई। मेरे को लगा कि जब बैटरी चार्ज नहीं पकड़ रही तो ये ख़राब हो गई होगी या चार्जर की कोई प्रॉब्लम होगी जिससे ये डिस्चार्ज हो गया होगा, चार्ज नहीं हो पाया होगा और बैटरी डिस्चार्ज हो गई होगी। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि चार्जर और इसका जो ब्रिज रेक्टिफायर है चार्जर साइड का, ये पॉलिस्टर है, कैपेसिटर बिल्कुल एकदम सब ओके, लेकिन ये फिर भी चार्ज नहीं हो रही थी। तो फ्रेंड्स, मेरे को लगा बैटरी ख़राब है, चलो इसकी बैटरी बदल देते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, जब मैंने इसमें न्यू बैटरी डाली, यहाँ पे आप देख लो कि मैं एक नई बैटरी लेके आया और मैंने यहाँ पे एक न्यू बैटरी लगाई इसमें, ये वाली, ठीक है। इसको मैंने एक बार निकाल के लगा भी लिया, लेकिन वीडियो में दिखाने के लिए मैंने इसको वापस इसमें कनेक्ट किया था। तो यहाँ पे मैंने इसमें जब न्यू बैटरी डाली तब भी इसकी जो चार्जिंग नहीं चल पा रही थी और ये गर्म हो रही थी यहाँ पे। तो मेरे को लगा कि इसको अब रिपेयर करना संभव नहीं है क्योंकि ये आईसी ख़राब हो गई। तो जो मैंने इसको जब ध्यान से देखा तो यहाँ पे हीटिंग का इशू आ रहा था यहाँ पे। तो इसमें क्या दिक्कत आ रही थी कि ये हीट हो रहा था और बैटरी और चार्जर में कोई दिक्कत नहीं थी, बैटरी भी ओके थी और इसका चार्जर भी ओके था, लेकिन इसमें एक zener diode लगा था। अब ये zener diode शॉर्ट हो रखा था तो ये गर्म हो रहा है अब भी हल्का हल्का जब इसको हम टच कर रहे हैं। तो मैं समझ गया कि जो दिक्कत है वो zener diode में और zener diode बैटरी के पैरेलल लगा हुआ है, जिससे कि इस चार्जिंग के टाइम इसमें जब पीक वोल्ट आ जाए, कोई हाई वोल्ट आ जाए, तो वो zener diode उसको आगे न जाने दे, उसको वहीं पे किल कर दे। इसीलिए इसमें एक zener diode बैटरी के पैरेलल और चार्जर के पैरेलल लगाया गया है, जिससे कि ये जो हाई सेंसिटिव सर्किट है, जिसके बारे में मैंने आपको पहले ही डिटेल्स में बता दिया था ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए, उसके लिए यहाँ पे एक zener diode लगाया गया है। जैसे ही हम इस zener diode को यहाँ से निकाल के न्यू zener diode डाल देंगे तो हमारी चार्जिंग भी चलेगी और बैटरी भी चार्ज होगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी।
क्योंकि जब मैंने इस बैटरी का वोल्ट चेक किया था, मैं आपको फिर से करके दिखा दूं, तो ये जीरो वोल्ट था, तो मेरे को लगा बैटरी ख़राब है। लेकिन जब मैंने न्यू बैटरी लगाई तो दिक्कत वही आई कि इसका भी न्यू बैटरी का भी वोल्टेज डीप यानी नीचे जाने लगा था और टॉर्च फिर भी नहीं वर्क कर रही थी। यहाँ पे आप देख सकते हो बिल्कुल जीरो वोल्ट है। तो जो इसका zener diode था वो शॉर्ट था, तो वो बैटरी को डिस्चार्ज कर देता था। तो यहाँ पे जो zener diode है मैंने इसको निकाल लिया है और इसमें जो zener diode लगेगा वो लगेगा फाइव वोल्ट का। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक फाइव वोल्ट का zener diode ले लिया है, न्यू zener diode है बिल्कुल। और फ्रेंड्स जब भी आप zener diode लगाओ उसकी क्वालिटी का ध्यान रखना। तो यहाँ पे मैं जिस डायरेक्शन से मैंने zener diode का निकाला था उसी हिसाब से यहाँ पे मैं zener diode लगा देता हूँ। और फ्रेंड्स जब भी आप इस zener diode को निकालो तो यहाँ पे zener diode ज़रूर लगाना, क्योंकि इसकी जो आईसी ख़राब हो गई ना तो फ्रेंड्स इस पर कोई नंबर वगैरह भी नहीं है और ये आईसी मिल नहीं पाएगी। या तो फिर आपको टॉर्च में यहाँ पे अलग से स्विच लगाना पड़ेगा या फिर आपकी टॉर्च ही बिल्कुल डेड हो जाएगी, फिर वो किसी काम की नहीं रहेगी। तो मैं यहाँ पे zener diode लगा देता हूँ फाइव वोल्ट का। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने zener diode लगा दिया और अब इसको टेस्ट करते हैं यहाँ पे। तो मैं इसको यहाँ पे ले आया हूँ इधर की साइड, इसका मुँह कर लिया और इधर से भी इसको उठा लेता हूँ जिससे आपको इसकी रोशनी दिख जाए। तो यहाँ पे देखिए इसकी फोकस जल चुकी है, फोकस इसकी अब कम ब्राइटनेस के साथ जल रही है। यहाँ पे इसकी बैक लाइट जल रही है जो इसका तीसरा मोड है बैक लाइट, और यहाँ पे फ्लैशिंग इसकी जो है स्टार्ट हो गई। आप देख सकते हो कि इसमें इतने सारे फंक्शन होते हैं, इसीलिए यहाँ पे एक माइक्रो कंट्रोलर आईसी दी जाती है। तो यहाँ पे देखिए अब ये प्रॉपरली वर्क कर रही है। अब आपको प्रूफ हो जाए कि इसकी बैटरी ख़राब नहीं थी, इसीलिए जो इसकी पुरानी बैटरी थी ये वाली, अब मैं भी इसी में डाल देता हूँ और यहाँ पे ये भी अच्छी तरीके से वर्क करेगी। बस इसको थोड़ा सा चार्ज मैंने कर लिया है और चार्ज होने के बाद अब मैं इसको लगाऊंगा थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ पे कोई इसका वोल्टेज है वो खुद से ड्रॉप नहीं होगा, यहाँ पे फुल वोल्टेज इसके आ जाएंगे और ये प्रॉपर तरीके से जो बैटरी वर्क करेगी हमारी पूरी टॉर्च। इसमें सिर्फ एक दिक्कत थी, वो थी सिर्फ यहाँ पे एक zener diode शॉर्टिंग की। तो zener diode की वजह से हमें पूरी बैटरी बदलनी पड़ती। तो बैटरी हमने जैसे ही बदली तो zener diode शॉर्ट हुआ, तो हमें पता चल गया कि प्रॉब्लम बैटरी की नहीं है, बैटरी तो एकदम सही है, प्रॉब्लम है zener diode की। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अब ये पुरानी बैटरी से एकदम परफेक्ट तरीके से जल रही है टॉर्च पूरी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे प्रॉपर तरीके से ये वर्क कर रही है और सिर्फ इसमें कमी थी एक zener diode की, एक रुपए का इसमें zener diode लगा है, हमें पूरी बैटरी नहीं बदलनी पड़ी, टॉर्च अच्छी तरीके से जो रिपेयर हो चुकी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना और चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। फ्रेंड्स मैं आपको एक और यहाँ पे जानकारी दे दूं, जैसे ये zener diode हो गया, बैटरी हो गई, ठीक है, ऐसा इलेक्ट्रॉनिक्स का आपको कोई भी कंपोनेंट चाहिए ये, या आप सोल्डर वायर हो गया, टूल्स हो गए, इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड कोई भी आइटम हो, capacitor, diode, MOSFET, transistor, battery, LED lights, LED bulbs, zener diode वगैरह, आपको कुछ भी सामान चाहिए काफ़ी चीप प्राइस में तो आप सर्वमार्ट एक स्टोर है उससे खरीद सकते हो। काफ़ी बड़ा काफ़ी अच्छा एक स्टोर है, बहुत बड़ा स्टोर है। जो आप साइड में देख रहे हो यही वाला स्टोर है। यहाँ पे आपको ए टू जेड इलेक्ट्रॉनिक्स के कंपोनेंट मिल जाएंगे। इस स्टोर की जो मैंने लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप डिस्क्रिप्शन में जाके कोई भी सामान काफ़ी चीप प्राइस में खरीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।